हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia millia islamia के course code B fifty nine B A honours economics के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस क्या रहता है, आपको एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कैसे करनी है, एंट्रेंस टेस्ट में कितने एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं और एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर आपको कहाँ से मिलेंगे, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। तो सबसे पहले आपको एक बात पता होनी चाहिए, जो बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का एंट्रेंस टेस्ट है इस ईयर से यानी 2021 से इसका एंट्रेंस टेस्ट अलग हो गया है। अब अलग कैसे हो गया है, इसका अब कोर्स कोड है बी फिफ्टी नाइन और पहले जो बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का एंट्रेंस टेस्ट होता था वो होता था B B A, B com honours और B A honours economics. B B A, B com honours और बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का तीनों का एक ही एंट्रेंस टेस्ट होता था। लेकिन 2021 से क्या हो गया है, बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का एंट्रेंस टेस्ट अलग हो गया है। अब क्या एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस में चेंज आया है? नहीं, एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चेंज नहीं हुआ है, लेकिन एंट्रेंस टेस्ट अब अलग-अलग होगा। यानी अगर आप दो कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे बी बी ए के लिए और बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स के लिए, तब आपको अब दो फॉर्म फिल करने हैं। पहले एक ही फॉर्म फिल करना होता था। तो अब आपको पता चल गया होगा कि बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का एंट्रेंस टेस्ट क्या हो गया है, इस ईयर से अलग हो गया है। अब बात आती है, पहले हम क्वेश्चन पेपर के बारे में ही बात कर ले। तो अब आपको बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का एंट्रेंस पेपर कहाँ से मिलेंगे? वही जो एंट्रेंस पेपर जो बी बी ए के हैं, जो बी कॉम ऑनर्स के हैं और जो बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स के हैं, तो वही एंट्रेंस टेस्ट के आपको पेपर कवर करने हैं। अब बात करते हैं आइए सिलेबस के बारे में, उसके बाद डिस्कस करते हैं बाकी चीज़ें। सिलेबस के बारे में बात करें तो इसमें आपसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, MCQ, multiple choice question, objective question आएंगे कितने, 100, और टाइमिंग आपको 90 मिनट्स, वन एंड हाफ आवर्स। और क्या नेगेटिव मार्किंग है? यस, नेगेटिव मार्किंग है point two five, one fourth आपकी नेगेटिव मार्किंग है। अगर आप क्वेश्चन करेक्ट करेंगे तो आपको 1 मार्क्स मिलेगा और अगर आप क्वेश्चन इनकरेक्ट टिक करेंगे तो आपके point two five marks deduct कर लिए जाएंगे। और अगर आप क्वेश्चन अटैम्प्ट ही नहीं करेंगे तो उसके मार्क्स नहीं कटते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। आइए बात करते हैं सिलेबस के बारे में। तो अगर आप सिलेबस देखें, लैंग्वेज स्किल्स ये भी है, जनरल अवेयरनेस सेम सिलेबस है, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी, तो यही सेम सिलेबस अगर हम बात करें तो B B A B com honours का भी है। और अगर हम बात करें तो अदर कोर्सेज का भी। अब बात करते हैं हम एक एक करके। लैंग्वेज स्किल्स के लिए अगर आप इंग्लिश के लिए प्रैक्टिस करने के लिए जो है बुक परचेस करना चाहते हैं तो आप अरिहंत की बुक परचेस कर सकते हैं या फिर ल्यूसेंट की कोई सी भी एक बुक परचेस कर लीजिए, दोनों बुक बेस्ट हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं जनरल अवेयरनेस। अगर आपको एंट्रेंस टेस्ट निकालना है तो सबसे ज़्यादा आपको फोकस देना पड़ेगा जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी में से। आपके अगर इसमें से कोई भी दो टॉपिक अगर हम बात करें, जैसे जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग आपकी स्ट्रांग आपने कर ली तो ईजिली आपका एंट्रेंस टेस्ट निकल जाएगा, ठीक है। और जनरल अवेयरनेस के लिए अगर हम बात करूँ तो आप ल्यूसेंट की बुक परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं रीजनिंग की और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए। रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए जो है आप मैथ्स के लिए और रीजनिंग के लिए जो है आर एस अग्रवाल जी की बुक परचेज कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ रीजनिंग के लिए क्या ज़रूरी है बुक परचेज करना। रीजनिंग के लिए अगर आप पास्ट ईयर के पेपर कवर कर जाएँ तो वो भी सफिशिएंट होता है। उसी टाइप के क्वेश्चन आप कवर कर लें, आपका एंट्रेंस टेस्ट ईजिली निकल जाएगा। रीजनिंग इतने हाई लेवल की नहीं आती है, काफ़ी बेसिक लेवल के रीजनिंग क्वेश्चन होते हैं। अगर आपने बेसिक लेवल के कवर कर लिए तो आपके एंट्रेंस टेस्ट में रीजनिंग के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं क्या कोई एक बुक आती है, तो देखिए आपको एक बुक या एक गाइड तो आपको परचेज़ करनी है, ये हम कह सकते हैं। जैसे या आप शफीक गाइड परचेज़ कर सकते हैं या आप कॉन्सेप्टम की परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। पहली चीज़ तो आपको ये करनी है, क्योंकि अभी एंट्रेंस टेस्ट के प्रिपरेशन करने के लिए सफिशिएंट टाइम है, या तो आप शफीक गाइड परचेज़ कर लीजिए या फिर कॉन्सेप्टम परचेज़ कर लीजिए। अब बात आती है क्या शफीक गाइड या फिर कॉन्सेप्टम से आपका एंट्रेंस टेस्ट कम्प्लीटली कवर हो जाएगा, उसी से आपका एंट्रेंस टेस्ट निकल जाएगा? नहीं, ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एक बुक से एंट्रेंस टेस्ट कभी नहीं निकलता है, आपको टॉपिक वाइज प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू कवर करने पड़ेंगे। जैसे आप बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स के एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपने ही कोर्स के एंट्रेंस पेपर करें, आप अदर कोर्सेज के भी एंट्रेंस पेपर कवर करें। जैसे बीए पॉलिटिकल साइंस का आप कवर कर सकते हैं, तो आप देखेंगे कि सब में ही लगभग यूजी कोर्स की बात कर रहा हूँ मैं, एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस सेम है। तो जब आप क्वेश्चन ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तब आपको आइडिया लगेगा कि आप जो प्रिपरेशन कर रहे हैं सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना है जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी पे। आप अगर इसको अच्छे से कवर कर ले जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, तो आपका ईजिली एंट्रेंस टेस्ट निकल जाएगा। तो आप या तो एक शफीक गाइड या कॉन्सेप्ट में से एक बुक ज़रूर परचेस कर लीजिएगा, वो बेस्ट रहेगा, इसलिए क्योंकि उसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। तो आपको रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए अलग-अलग से बुक परचेज नहीं करनी पड़ेगी, आप सिर्फ और सिर्फ एक शफीक गाइड परचेज कर लीजिएगा और, और एक ल्यूसेंट, इतना आपके लिए सफिशिएंट होगा। आप इसको अच्छे से कीजिएगा। और दूसरी चीज़, ये तो आपने कर लिया, उसके बाद आप जो भी पढ़ रहे हैं, जितनी भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, साथ के साथ आपको नोट्स बनाने हैं।
ताकि आपको पता रहे कि आपने क्या-क्या पढ़ा है और उन सब चीज़ों को रिवाइज़ किया जा सके। आपने सारा सिलेबस कवर कर लिया लेकिन रिवीजन नहीं करी तो आपकी मेहनत कहीं ना कहीं 50% हो जाती है, और वही आप रिवीजन कर लेते हैं तो आपको बेस्ट बेनिफिट मिलता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट, उसके बाद आपको एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर कवर करने हैं। अब एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर टेलीग्राम पे सारे पेपर अपलोड हैं 2016 से लेके 2020 तक के, ठीक है। 2016 का भी, 17 का भी, 18 का भी, 19 का भी और 2020 का अपलोड है, मेरे को याद है अच्छे से। तो उसके रिगार्डिंग आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम ऐप आपके फ़ोन में होनी चाहिए। अगर टेलीग्राम ऐप है तो आप पेपर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। 2016 से 2020 तक के अपलोड हैं। पेपर आपको ज़रूर करने हैं ताकि आपको आइडिया लगेगा कि पेपर का क्वेश्चन का जो पेपर लेवल होता है वो किस लेवल के आते हैं। क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के आते हैं, इजी लेवल के आते हैं या फिर हार्ड लेवल के आते हैं। नॉर्मली जो एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर होता है वो मॉडरेट लेवल का ही होता है, ठीक है। तो हमने एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर के बारे में बात कर ली। एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर आप ऐसे कवर कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर 4, आपको जितनी भी चीज़ें आप पढ़ें साथ साथ रिवीजन करते रहें और शॉर्ट नोट्स बनाएं। स्टडी मटेरियल अपना जितना हो सके उसको शॉर्ट रखें। ये नहीं कि आपने 5 बुक पढ़ ली और आपको याद एक भी सही तरीके से नहीं है तो भी कोई फ़ायदा नहीं होएगा। तो आपको अपने मटेरियल को शॉर्ट में रखना है, समरी में रखना है, सारी चीज़ें बना के। जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं साथ साथ नोट्स बनाएं, क्योंकि जितने अच्छे से आप नोट्स बनाएंगे उतना आपके लिए बेनिफिट होगा एंट्रेंस टेस्ट निकालने के लिए। क्योंकि जब लास्ट टाइम बचता है कि जब आपका एंट्रेंस टेस्ट आने वाला होता है, कुछ दिन बचे होते हैं, जब कुछ दिन बचे होते हैं तब वो नोट्स काम आते हैं आपके, आपने जो नोट्स बनाए होते हैं ताकि आप फटाफट सारी चीज़ें रिवाइज कर पाएँ। तो आपको नोट्स साथ साथ बनाने, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आपको एक लास्ट चीज़ और सबसे ज़रूरी, हर टॉपिक के बारे में आपको सिर्फ बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। एंट्रेंस टेस्ट अगर आपको निकालना है तो सिर्फ और सिर्फ आपको हर टॉपिक के बारे में बेसिक नॉलेज अगर है तो आपका एंट्रेंस टेस्ट ईजिली निकल जाएगा। इसलिए मैंने आपको कहा कि आप एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए एक बुक पे डिपेंड नहीं होंगे। हाँ, आपको शफीक गाइड या कॉन्सेप्टम में से ये एक बुक कंप्लीट कवर करनी है, ल्यूसेंट भी आपको कवर करनी है और उसके बाद जितने ज़्यादा हो सकें आपको एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। जितने ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेनिफिट होगा, ठीक है। और बाकी सीरीज़ अगर हम बात करें एमसीक्यू सीरीज़ तो वो चैनल्स पे जो है ऑलरेडी अपलोड है और चैनल पे अपलोड भी हो रही हैं, ठीक है। मैं चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप जो है एमसीक्यू क्वेश्चन की सीरीज़ की प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी आप यूट्यूब से भी सर्च कर सकते हैं General Awareness Funda, ठीक है। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, General Awareness Funda, तो आप ये डायरेक्टली यूट्यूब से भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर पाएँ, ठीक है। इसके अलावा आप लोग कोई और डाउट आए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.